हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रमेश कुमार और दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए बेहद ही ज़रूरी होने वाली है जो कई सालों से sahara india से परेशान हैं, उनका पैसा फंसा हुआ है sahara india में। दोस्तों मैं इस वीडियो में बताऊंगा कैसे वो लोग शिकायत कर सकते हैं और कैसे उनका पैसा रिफंड मिल सकता है। sahara निवेशकों का पैसा नहीं मिल रहा तो यहाँ करें अपनी शिकायत, जल्द ही मिलेगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, जल्द ही मिलेगा उनका पैसा। आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं पहली बार तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और, और लोगों को इसका लाभ मिल सके। sahara india परिवार के निवेशकों का पैसा कितने दिन में वापस मिलेगा और sahara india परिवार कब तक यह पैसा लौटाएगी, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर विस्तार से जानेंगे। इसके साथ साथ आप यहाँ पर sahara india परिवार में फंसा हुआ पैसा स्टेटस ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं उसके बारे में भी विस्तार से जानेंगे। sahara india ने ऐसे सभी निवेशकों के पैसे रिफंड करना शुरू कर दिया, वापस करना शुरू कर दिया है जिन्होंने अपना पैसा फिक्स डिपॉजिट स्कीम या कोई ऐसी स्कीम में लगाया था जिसके लिए सेबी ने बहाली कर दी है, तो उसका पैसा sahara india अपने निवेशकों को वापस कर रहा है। अगर आपने भी ऐसी कोई सी स्कीम में पैसा लगाया हुआ था तो आपका भी पैसा जल्द ही sahara india परिवार द्वारा रिफंड कर दिया जाएगा। अगर आप भी अपना पैसा प्राप्त करना चाहते हैं तो sahara india परिवार से संबंधित इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा और सुनिएगा। खाते में जमा हुआ पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। जैसे कि आपको पता है, उच्चतम न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के न्यायालय के अनुसार, उसके आदेश के अनुसार sahara india के निवेशकों द्वारा जमा की गई राशि का कुल धनराशि का उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुसार इकतीस अगस्त दो हज़ार बारह के आदेश के अनुसार बैंक खाते में भेजी जा रही है। बताया गया कि निवेशकों की राशि पच्चीस हज़ार सात सौ इक्यासी करोड़ रुपए, यह मूल राशि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक सेबी द्वारा सेबी sahara रिफंड खाते में भेज दी जाएगी और इसके मुकाबले में अभी पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीन करोड़ रुपए जमा किए जा चुके हैं। सरकार की तरफ से आया बयान। दोस्तों, सरकार ने संसद में अपना बयान जारी करते हुए कहा कि सेबी को अभी तक लगभग इक्यासी करोड़ रुपए की मूल राशि तिरपन हज़ार छः सौ बयालीस ओरिजिनल सर्टिफिकेट या पासबुक के लिए उन्नीस हज़ार छः सौ चौवालीस आवेदन ही प्राप्त हो पाए हैं, जिसके लिए जल्द ही सेबी अपने निवेशकों के लिए पैसे भुगतान करने की तैयारी में लग गई है। sahara india परिवार से संबंधित पैसे को हम लोग रिफंड कैसे ले सकते हैं और कैसे कॉल करें। sahara india निवेशकों को झारखंड सरकार द्वारा वित्त विभाग ने नॉन बैंकिंग या कोऑपरेटिव सोसाइटी के विरुद्ध अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए चिटफंड कंपनियों द्वारा हो रहे फर्जीवाड़े को लेकर हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया है। अगर आपके साथ भी फर्जीवाड़ा होता है तो आपको पुलिस हेल्पलाइन नंबर पर अपना शिकायत दर्ज करना है। ऐसे लोग जो चिटफंड कंपनियों से परेशान हैं और काफ़ी दिनों से पैसा नहीं मिल रहा है तो वह helpline number, police helpline number एक सौ बारह पर, दोस्तों ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, एक सौ बारह पर कॉल कर सकते हैं। झारखंड सरकार द्वारा ऐसी सभी लोगों की जांच की जाएगी जो निवेशकों का उनका पैसा जल्द ही रिफंड कर दिया जाएगा। रिफंड लेने sahara india निवेशक करे शिकायत। दोस्तों कहां पर हम लोग शिकायत कर सकते हैं? अगर आप sahara india पैसा रिफंड लेने के लिए अपनी शिकायत दर्ज कराना चाहते हैं तो उसके लिए आपको निम्नलिखित प्रक्रिया अपनानी होगी।
सबसे पहले आपको कंज्यूमर हेल्पलाइन नंबर की वेबसाइट पर जाना होगा, फिर आपको यहाँ पर अपना एक अकाउंट बनाना होगा। उसके बाद आपको यह अपने यूजर आईडी से लॉगिन करना होगा। और तो अगला स्टेप है दोस्तों, सफलतापूर्वक लॉगिन होने के बाद आपको अपनी शिकायत दर्ज करनी है। अगला पॉइंट दोस्तों, शिकायत दर्ज होने के बाद दस्तावेजों को अपलोड करना है। इसके बाद इस आवेदन को सफलतापूर्वक सबमिट करना देना है। उसके बाद दोस्तों अब आपकी शिकायत दर्ज की जाएगी और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यह रजिस्ट्रेशन नंबर आपको ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसके बाद जल्दी इसके बाद जल्दी आपकी शिकायत का निवारण कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आप अभी sahara india में पैसा रिफंड ले सकते हैं और शिकायत कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट के सेक्शन में ज़रूर बताइए। काफ़ी ये वीडियो यूज़फुल है दोस्तों, तो वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए अपने नेटवर्क में, अपने लोगों में दोस्तों, ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों। sahara india से संबंधित नई वीडियो पाना चाहते हैं सबसे पहले और महत्वपूर्ण वीडियो पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कीजिए और टेलीग्राम लिंक के माध्यम से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं।